अकबार के एक बड़े दोहरे कागस को लेकर हमें की बहुत ही सुन्दर राजसी मुकुट बना सकते हैं अपने सर पर पहन कर हम अपने किसी भी नाटक में या मंडली में भाग ले सकते हैं चलिए बनाते हैं ये राजसी मुकुट सबसे पहले अकबार का एक बड़ा दोहरा पन्ना लीजे बीच में से मोड़ कर एक वर्ग फार लीजे अब कागज का बीच का बिंदू निकालने के लिए उसको दुबारा मोड़ लीजे तिर्चा देखे ये बड़ा वर्ग है और इसके चारो कोने बीच में हमने मोड़े तो अंदर एक छोटा वर्ग बन गया जिसका की एरिया बड़े वर्ग का आधा था अब इसके साथ हम फिर से वही करते हैं इसके चारो कोने बीच में फिर से मोड़ते हैं तो एक ये छोटा वर्ग बन गया, जिसका एरिया फिर से बड़े वर्ग का आधा है. अब इसको हमें वापस मोड़ा, और नीचे का एक कोणा निकाल कर लंबी पटी को बीच के सिरे तक मोड़ दिया. ऐसा ही हम चारों सिरे के लिए करेंगे. ये बाकी दो सिरों के लिए भी करा, और इस बार हमने ताकि हमारी टोपी सर पे बैठ जाए, ये कोने के त्रिकोण अंदर की तरफ मोड़ दिये. ये करने से ये मुकुट बिल्कुल भड़िया सर पर बैठ जाएगा. और अब हमारा मुकुट सर पे जाने के लिए तयार है, बस खोलने की जरुवत है. और खोलते ही एक राजसी मुकुट तयार हो जाएगा, जिसकी चारो दिशाओं में चार त्रिकोण सुशोबित हो रहे हैं. मज़े की बात ये है कि ये मुकुट एक वर्ग जैसा जो दिखता है, इसकी हर बुजा की लंबाई सबसे बड़े वर्ग की बुजा की एक चौधाई है. हमने चार बार मोड़ा और चार बार बराबर मोड़ने से बुजा की लंबाई एक चौधाई हो गई. एक बार मोरने से कितनी होगी सोचेगा तो मजा लीजे इस राजसी मुकुट का सर पर पहनिये और नाटकों में भाग दीजे कितनी हो दीजे एक बार जएख सुद का कितनी है उार में भाऑ कितनी हो यह बार धंता है ।